कभी दंगे, कभी घोटाले, कभी बंबलास, तो कभी आतंकी हमले 2014 से पहले का भारत विकास से गोसो दूर इन परेशानियों को जेलता रहा था लेकिन जैसे अंधेरी रात की सुबा होती है ठीक उसी तरह 2014 में प्रधानमंत्री मोधी की सरकार बनी और देश विकास जनकल्यान के पत पर जनने लगा, पिया मोधी ने देश को हर मोर्ची पल ना केवल समभाला, बल्कि एक मजबूत भारत की नीव रखी, जिसे वर्षों तक कोई हिला नहीं रिसकता धर्म पूर्वे के सरकारों ने राम मंदर को अपने राज़नितिक फाइदे के लिए इस्तमाल किया, हिंदू की आस्ता को नजर अंदास किया लेकिन पिया मोधी ने इसे अपना करतवे मान कर पूरा करके दिखाया वो चाहते तो राजीव गांदी की तरह संसत में आकर अपना फर्मान सुना देते लेकिन उन्होंने कानून का रास्ता चुना और राम लला को उनकी सही जगा बिराचमान किया जो मनमोहन सरकार कहती थी कि देश के संसाथनों पर किवल अर्प संक्यकों का अधिकार है और किवल उन्हें अपना वोट बैंग समझा पिया मोधी ने उसी अर्प संक्यक समुधाय को बिना बेचारा बताए समान रूप से देश में बराबर की पहचान और सम्मान दिया पाकिस्तान में चला गया और बाब में मनमोहन सरकार ने भी ध्यान नहीं दिया लेकिन इसकी कीमत वर्षों तक सिखोने चुकाई लेकिन पिया मोधी ने 2019 में इसका उठभाटन कर इसे देश के हर सिक को समर्पिक कर दिया अब गुरुद्वारा करतार कुड़ साहिब के पाकिसान में होने के बावजूद लोग इसके दर्शन के लिए जा सकते हैं अब बात रक्षा शेतर की एक समय था कॉंग्रिस का जब उस समय के रक्षा मंतरी एके एंटवी ने खुले आम कहा था कि भारत के पास राफिल खरीदने के पैसे नहीं है ये वो समय था जब हमारे स्यानिकों के पास बुलेट प्रूफ जैकेट तक नहीं थी और तकालीन प्रधान मतरी ये कहकर पल्ला ज़ाड लेते थे कि पैसे पेड़ पर नहीं होते 2010 से 2013 के भी चीन ने भारत में 600 से अधिक बार घुसपैट करने की पोशुश की थी लेकिन उस पर कारवाई या जवाब देना तदूर उल्टा राहूल सोन या उनी की गोद में बैटे MOU साइन करते नज़र आए थे लेकिन मोधी सरकार में भारत रक्षा शेतर में खर्च करने वाला तीसरा सबसे वड़ा देश है आज भारत के पास राफेल, अपाचे, टेजस, बुलेट पूफ जाकेट, ध्रमोस मिसाइल सब कुछ है आज चीन बॉर्डर पर कोई हरकत करने से पहले हजार बार सोचता है क्योंकि उसे मोधी सरकार का डर है इंफ्रास्ट्रक्षर 2019 से पहले भारत के पास ना तो संसाधनों की कमी थी ना ही पैसों की अगर कमी थी तो वो काम करने की दिनियत की जो हाईवे 2014 तक 91,000 किलोमीटर तक सीमित थे मोधी सरकार में वही 1.47 लाग किलोमीटर तक फैले है जो एक्सप्रेस वे 2014 तक 200 किलोमीटर तक सीमित थे, 2022 में 2360 किलोमीटर तक फैल चुके हैं आज भारत चाहे रेलवे सेशन हो, एरपोर्ट हो या मामुली बस काई, सबका नव निर्मान करके उसे विदेशों जैसा बना रहा है बहस्टाचार 1,86,000 करोर का 2G घोटाला सेवक की रही है, जो दिन में 20 घंटे काम करता है, उनके राज में पॉलिसी पैरलाइसिस की जगा, इस ऑफ डूइंग बिजनेस, नीजी करण, वी निवेश पर जोड़ दिया गया PMOD ने ये साबित करके दिखाया है कि इरादे नेक हो तो किसी भी देश का विकास मुंकिन है हमारे देश की जनता को गर्फ है, ऐसे PM बर जहिन